शाहपुर एग्री क्लिनिक आज कुछ अलग करने की कोशिश कर रहा है। उनमें से पपीता की खेती पे कुछ काम भी किया है मैंने। पपीता की खेती किसानों के लिए बहुत ही लाभकारी है, क्योंकि इसमें जो उत्पादन दर है प्रति पौधा 60 से लेकर के एक क्विंटल तक लिया जा सकता है और एक एकड़ में करीब हज़ार से 1200 पौधे लगते हैं। इस हिसाब से देखें तो अगर दस रुपये सब्जी के लिहाज से भी देखेंगे, दस रुपये में भी अगर बिकता है तो पपीता एक पौधे में कम से कम पाँच सौ रुपये का तो होगा ही होगा। और एक एकड़ में करीब एक हज़ार पौधा भी अगर हम मान लेते हैं तो भी बहुत ज़्यादा मुनाफा है इसमें। तो हम किसानों से ये कहेंगे कि पपीता की खेती करें, लेकिन उसके बारे में पूरा जो जानकारी है वो ज़रूर ले लें, क्योंकि ये जो पपीता की खेती है या पपीता के जो पौधे हैं ये पानी बर्दाश्त करने वाला नहीं है। यानी कि हम उन खेतों में इसकी खेती करें जहां मिट्टी ऊपर हो, यानी कि निचली ज़मीन में जहां पानी जमता हो वहां इसकी खेती ना करें। इसके अलावा काली मिट्टी में इसकी खेती ना करें जो पानी को रोक के रखने की क्षमता जिसमें ज़्यादा हो, यानी कि जलधारण क्षमता जिसमें ज़्यादा हो, उसमें पपीता की खेती ना करें। यानी कि पपीता में मैंने देखा है कि पानी बर्दाश्त नहीं करता है, लिहाजा आप इसमें पानी भी चाहिए लेकिन कम पानी चाहिए और बिल्कुल ड्राई भी नहीं होना चाहिए, सूखा भी नहीं रहना चाहिए। ये तो हो गई मैनेजमेंट की बात। दूसरी बात यह है कि पपीता एक ऐसा फसल है जो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है, इसमें वायरस का प्रकोप जल्दी हो जाता है, कीटाणु इसमें बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं। तो कीटाणुओं में आ, कुछ ऐसे कीटाणु हैं जो नॉर्मल दवाई के जो कीटनाशक है उसका प्रकोप उसमें नहीं होता है। कुछ ऐसे मक्खी है, सफ़ेद मक्खी खास करके, जो इसके छोटे पौधे में जब आप नर्सरी लगाते हैं उसी समय वायरस का प्रवेश करा देता है इसके पौधे में। जब पौधे बड़े हो जाते हैं तब जा कर के उसके विषाणु पूरे पौधे में फैल जाते हैं और पौधा एकदम बिल्कुल हरा भरा एक बारगी सूख करके लटक जाता है ऊपर का जो बौर है, और किसानों का मेहनत बर्बाद हो जाता है। तो हम किसानों से अपील करेंगे कि किसान जिस समय नर्सरी दें उसी समय उसके नर्सरी का प्रबंधन बेहतर करें, जिससे उसमें कम से कम मक्खी का प्रकोप बिल्कुल ना हो। इसके अलावा जिस खेत में आप इसकी खेती करना चाहते हैं वो ऊंची ज़मीन हो, दोमट मटियार हो और काली ज़मीन में इसकी खेती ना करें जिसमें जलधारण की क्षमता ज़्यादा है, जिसमें पानी को रोक के रखने की क्षमता ज़्यादा है, क्योंकि उसमें फंगस लगने का चांस ज़्यादा होता है। पपीता में मैंने देखा है जो इसका मिड रिब है, जड़ का जो मिड रिब है, मुख्य रूट जो है, उसमें फंगस ज़्यादा लगता है, वो गलता है और पूरा पौधा जो सूख जाता है। इसलिए किसान कोशिश करें कि नर्सरी जैसे ही खेत में लगाएं तो उसमें आप जो फंगिसाइड है, खास करके ब्लू कॉपर है, उसका इस्तेमाल करें। दो से तीन ग्राम प्रति लीटर पानी में उसको जड़ में प्रयोग करें और ऊपर स्प्रे करना है तो दो ग्राम से ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी में ऊपर से स्प्रे करें। लेकिन किसी भी सूरत में स्प्रे करने में दो से तीन ग्राम से ज़्यादा इस्तेमाल कभी ना करें, क्योंकि उसका असर अधिक होता है। एक और जो हमारा अनुभव रहा है पपीता में कि पपीता में अगर जैविक खाद का प्रयोग ज़्यादा करते हैं तो वो ज़्यादा हरा भरा, मुझे अभी तक का जो अनुभव है वो ज़्यादा हरा भरा रहा है। और जहां हमने जैविक खाद का प्रयोग नहीं किया जिस खेत में, वो पपीता जो है वो डैमेज हुआ है और बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की आवश्यकता पड़ी है। तो हमारा यही अभी तक का अनुभव है एक साल का, जो पपीता की खेती में मैंने अनुभव किया है, वो है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जैविक खाद का प्रयोग करेंगे, जो लाभकारी जीवाणु उसमें हैं वो पपीता के लिए फ़ायदेमंद है।